जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप सब? जिस तरह से मुंबई का वड़ा पाव फेमस है, वैसे ही कच्छ की दाबेली Gujarat में फेमस है। तो बहुत ही अनोखी तरीके से ये आलू की स्टफिंग रहती है, जो khatti meethi तीखी रहती है और फिर इसे पाव के अंदर लगाकर इसे बटर में सेकते हैं। तो ये एक चटपटा सा स्नैक है। तो पहले हम homemade Dabeli masala बनाएंगे। इसके लिए पैन में हमें पाव कप इतने साबुत धनिया ऐड करना है, एक छोटा चम्मच जीरा, एक छोटा चम्मच इसमें सौंफ ऐड कर रही हूँ। इसी के साथ हमें चार सूखी लाल मिर्च, तीन लौंग, दो बड़ी इलायची, एक छोटा चम्मच काली मिर्च, दो चक्रफूल, थोड़े से दगड़ फूल लेंगे इसमें, दो तेज पत्ता और एक दालचीनी का टुकड़ा लेंगे। तो इन सारे खड़े मसालों को हम पैन में ऐड करते हैं। तो बस हमें ना इसे धीमी आंच पर रखकर अच्छे से भून लेना है। जब मसालों में से ना हल्की हल्की खुशबू आने लगेगी तब इसमें हमें पाव कप इतना सूखा नारियल ऐड कर रही हूँ। एक छोटा चम्मच इसमें अनारदाना डालेंगे, एक चम्मच सफ़ेद तिल ऐड कर रही हूँ। तो बस इसे अच्छे से भून लेते हैं। जब नारियल का जो कलर है वो हल्का सुनहरा नहीं होता है तब तक हमें इसे अच्छे से भून लेना है। देखिए सारी चीज़ें अच्छे से भून चुकी है। तो अब हम ना चूल्हे को बंद करते हैं और इन खड़े मसालों को रूम टेम्परेचर में आने देंगे। जब ये हल्के ठंडे हो जाए तब इसे हम मिक्सी जार में निकाल लेते हैं। अब इसमें दो बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। एक छोटा चम्मच इसमें सेंधा नमक जाएगा, एक छोटा चम्मच इसमें सौंठ पाउडर यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर डालेंगे, एक बड़ा चम्मच चीनी ऐड कर रही हूँ और बस इसे अच्छी तरह से हमें बारीक पीस लेना है। अब इस तैयार मसाले को हम प्लेट में निकाल लेते हैं। इसमें ना हमें एक चम्मच मूंगफली का तेल ऐड करना है, फिर इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। जब ये हल्का ठंडा हो जाए तब इसे हम किसी एयर टाइट डिब्बे में निकाल कर स्टोर कर सकते हैं। ये dabeli masala एक महीने तक रहता है। मसाला तो बना लिए, अब चलिए दाबेली बना लेते हैं। तो कढ़ाई में हमें एक चम्मच इतना तेल ऐड करना है। इसमें एक बारीक कटी हुई यहाँ पर मैं हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ। पाव चम्मच इसमें जाएगी हल्दी पाउडर, पाव चम्मच ज़ीरा पाउडर, पाव चम्मच धनिया पाउडर, पाव चम्मच देगी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। हमने जो dabeli masala बनाया था वो इसमें डालेंगे दो चम्मच इतना। आधा कप इसमें डालेंगे पानी, जिससे मसाले हैं वो जलेंगे नहीं। इसमें जाएगा चार बड़े चम्मच इमली की khatti meethi chutney. दो मैश किया हुआ आलू ऐड कर रही हूँ और बस इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है। इसमें एक कप इतना पानी ऐड कर रही हूँ। स्वादानुसार इसमें नमक जाएगा और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। गाइस ये जो दाबेली का मिश्रण रहता है ना वो खट्टा मीठा तीखा रहता है, क्योंकि ये गुजराती स्नैक है तो इसमें मीठापन तो रहता ही है। सो इसमें हमें तीन चम्मच इतनी चीनी ऐड करनी है। और जब तक आलू है वो अच्छे से मैश होकर एक गाढ़ा सा मिश्रण नहीं बनता है तब तक इसे हमें पका लेना है। तो बीच बीच में चम्मच से यूँ चलाते रहेंगे। अब इसके ऊपर हमें ढक्कन लगाकर तकरीबन पाँच से सात मिनट के लिए पकाएंगे।
इस दरमियान हम बीच बीच में चेक करते रहेंगे। अब चेक करते हैं। देखिए मिश्रण बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है। देखिए जब दाबेली वाला मसाला है, यानी कि जो फिलिंग है, वो तैयार हो चुकी है। अगर आपको लगे मिश्रण काफ़ी गाढ़ा है तो इसे एडजस्ट करने के लिए ना आप थोड़ा सा पानी या फिर मीठी वाली चटनी इसमें ऐड करके इसे एडजस्ट कर सकते हैं। तो बस इसे अब हम प्लेट में निकाल लेते हैं। बिल्कुल स्ट्रेट स्टाइल में जैसे दाबेली मिलती है, उसी तरह से हमें इसे डेकोरेट करना है। तो इसके ऊपर ना बारीक कटी हुई धनिया के पत्ते डालेंगे। ताज़ा नारियल ऐड कर रही हूँ। और ज़्यादा कलरफुल दिखने के लिए ना मैंने नारियल में थोड़ा सा कलर मिक्स कर लिया है, तो इसके ऊपर थोड़ा सा डालेंगे। ताज़े अनार ऐड करते हैं, चाहे तो आप इसमें थोड़े से ना अंगूर भी ऐड कर सकते हैं। मसाले वाली मूंगफली ऐड करेंगे। तो इस दाबेली में ना ये मसाले वाली मूंगफली बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो बस यहाँ पर रेडी है दाबेली की स्टफिंग, जो बहुत ही मज़ेदार लग रही है। अब पाव लेंगे और इसके अंदर हमें थोड़ी सी मीठी चटनी लगा लेनी है। तो दोनों साइड पे हमने मीठी वाली चटनी लगा ली है। अब इसमें स्टफिंग को अच्छे से स्प्रेड करते हैं और जो मसाले वाले peanuts है वो भी इसमें डालेंगे। हल्का तीखापन के लिए इसमें हम लाल मिर्च की पेस्ट लगाएंगे, थोड़ी सी मीठी चटनी डालेंगे और फिर से थोड़ा सा स्टफिंग लगाएंगे इसमें और इसे अच्छे से बंद करेंगे। तो पैन में थोड़ा सा बटर लगाएंगे। अब पाव को हमें दोनों तरफ से अच्छी तरह से सेक लेना है। तो इसके ऊपर मैं थोड़ा सा धनिया डाल रही हूँ और अलट पलट करते हुए कुछ मिनट के लिए इसे सेक लेना है। तो देखिए यहाँ पर दाबेली पाव रेडी है। लास्ट में जो बारीक सेव रहती है इसमें इसे अच्छी तरह से कोट करना है। देखिए इस तरह से ये बहुत ही अट्रैक्टिव दिखता है, जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो जब भी बच्चों की पार्टी हो या फिर किटी पार्टी हो या जब आपका मन करे तब आप इस तरह से घर पे ही दाबेली बना सकते हैं। तो इसे चटनी और जो मसाले वाले मूंगफली रहते हैं ना उसके साथ सर्व करेंगे। अगर आपकी फेवरेट है दाबेली तो इस recipe को आप घर पे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो फिर मिलती हूँ और एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए आप घर का खाइएगा और अपना ख्याल रखिए।